दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं भारती एटल स्टॉक के बारे में तो शुरू करते हैं आज के 15 मिनट चार्ट की अगर मैं बात करता हूँ करीबन 2% की किरावट हमें देखने को मिली है 908 रुपे पर क्लोजिंग स्टॉक ने बना कर दिखाई वहीं वन डे चार्ट की अगर मैं बात करूँ शुरूआत में तो तेजी देखने को मिली लेकिन अभी धीरे धीरे गिरावट स्टॉक में जारी है अगर यही गिरावट गंटीनियू रहती है तो नीचे की तरफ 875 का एक सपोर्ट लगा कर चल सकते हैं इस सपोर्ट का पूरा ध्यान रखना है अगर इसको भी ब्रेक करके स्टॉक नीचे जाता है और निचले लेवल्स देखने को मिल सकते हैं बात करें टारगेट्स की यहां से रिकवरी बनती है एक बाउंस बैक हमें देखने को मिलता है तो आने वाले ट्रेडिंग सेशन्स में जो टारगेट स्टॉक अचीव करेगा वो हैं 925-950 रुपीज तक के टारगेट भी भारती एटल अचीव कर सकता है तो अगर आपके पूर्टफोलियो में भारती एटल शामिल है कंटीनी होल्ड करें यहां पर फ्रेज बाउंस को अभी एवोइट करें वेट एंड वाच की स्ट्रेटजी अपना कर चल सकते हैं जैसे ही बाइंग का मौका बनेगा हम एक वीडियो जरूर बनाएंगे तो यही स्ट्रेटजी आपको बनानी हैं भारती एटल में वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद